Hello DAVians, welcome to DAV Guru. Class eight के Social Science में हम लोग चैप्टर नंबर 5 Agriculture पढ़ रहे थे। इसके चार पार्ट्स अपलोड हो चुके हैं, अगर आपने उनको नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, पिन कमेंट में लिंक है। ये सबसे अंतिम पार्ट है जिसमें कि बचे हुए टॉपिक्स को हम लोग पढ़ लेंगे। अब तक के सभी वीडियोस आपको DAV GURU के PLAYLIST में मिल जाएंगे। यहाँ पर सभी videos subject wise, class wise categorize करके रखे गए हैं ताकि किसी भी वीडियो को खोजने में आपको दिक्कत ना हो। अब आप अनअकैडमी पे मेरे साथ लाइव क्लास भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको लॉगिन करके सर्च करना होगा मिकी मनीष, सबसे ऊपर मेरा प्रोफाइल आ जाएगा, आप यहाँ से फॉलो कर लीजिएगा। उसके बाद जितने भी लाइव क्लासेस होंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। अभी फ़िलहाल आठ बजे डेली रात में हम क्लास लेते हैं क्लास एट मैथमेटिक्स का। अगर आप करना चाहते हैं तो लाइव ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री है। तो चलिए ब्रेन मैपिंग के साथ चैप्टर की शुरुआत करते हैं। इस चैप्टर में यहाँ तक के सभी टॉपिक्स को हमने part 1 में डिस्कस कर लिया था। ये सारे टॉपिक्स आपको part 2 में मिल जाएंगे और इन सभी टॉपिक्स को हमने part 3 में पढ़ लिया था। सबसे अंतिम में बचा हुआ था एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट, इसको हम लोग इस पार्ट में पढ़ेंगे। एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट यानी कि कृषि विकास। दुनिया में कैसे कृषि का विकास हुआ, कैसे खेती के नए नए तकनीकों का इस्तेमाल किया जाने लगा, उसी के बारे में इस टॉपिक में हमें पढ़ना है। हम जानते हैं कि फूड सभी ह्यूमन बीइंग्स के ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर फूड नहीं होगा तो हमारा ग्रोथ नहीं हो पाएगा। लेकिन पॉपुलेशन बढ़ने के कारण फूड का डिमांड भी बढ़ते जा रहा है। पहले लोगों के पास सरप्लस फूड हुआ करता था, मतलब ज़रूरत से ज़्यादा फूड हुआ करता था। जितना पॉपुलेशन था उससे ज़्यादा प्रोडक्शन लोग कर लेते थे। ज़्यादा प्रोडक्शन होता था, पॉपुलेशन कम था, इस वजह से फूड बहुत ज़्यादा अमाउंट में बच जाता था। लेकिन जैसे जैसे समय बीता, पॉपुलेशन में एक्सप्लोजन हुआ, जनसंख्या में तेज़ी से वृद्धि हुई। इस वजह से लैंड पर प्रेशर बनने लगा कि ज़्यादा से ज़्यादा फूड प्रोड्यूस किया जा सके। इसी सिचुएशन के कारण लोगों को ज़रूरत महसूस हुई नए नए टेक्निक्स डेवलप करने की, ऐसे टेक्निक्स डेवलप करने की जिससे कि एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी को बढ़ाया जा सके, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा फूड प्रोड्यूस किया जा सके। किसानों ने एच वाई वी सीड्स का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। एच वाई वी सीड्स क्या होता है हम बता चुके हैं, आप कमेंट में बताइएगा। उन्होंने फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स और मॉडर्न इक्विपमेंट्स का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। अब तो कुछ देशों ने जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स डेवलप कर लिया है through biotechnology. Genetically modified crops क्या होते हैं? ऐसे क्रॉप्स जिनके जेनेटिक्स में चेंजेस करके, ऐसा चेंजेस जो कि प्रोडक्टिविटी को बढ़ा दे, क्वालिटी को बढ़ा दे, वैसा चेंजेस करके एक नए वैरायटी का सीड बनाया जाता है जिसकी वजह से प्रोडक्शन बढ़ जाता है। उन्हीं क्रॉप्स को जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स कहते हैं। ऐसा करने के लिए बायोटेक्नोलॉजी की मदद ली जाती है। बायोटेक्नोलॉजी क्या होता है? Biotechnology involves the use of living organisms and bioprocesses in engineering, technology, medicine etcetera.
आसान भाषा में हम लोग कह सकते हैं कि बायोटेक्नोलॉजी साइंस का वो फील्ड है जिसमें कि बायोलॉजी और टेक्नोलॉजी दोनों का इस्तेमाल किया जाता है। बायोलॉजी में हम लोग लिविंग ऑर्गेनिज्म, बायो प्रोसेसेस इन सब के बारे में पढ़ते हैं और टेक्नोलॉजी में ये सब चीज़ आता है, इंजीनियरिंग, टेक्नोलॉजी, मेडिसिन। बायोटेक्नोलॉजी में जेनेटिक इंजीनियरिंग भी आता है, सेल और टिश्यू को भी स्टडी किया जाता है, कल्चर टेक्नोलॉजीज़ को भी स्टडी किया जाता है, ड्रग्स कैसे मैन्युफैक्चर किए जाएं इस पर भी स्टडी किया जाता है और इन्वायरमेंट मैनेजमेंट को भी स्टडी किया जाता है। बायोटेक्नोलॉजी की मदद से हायर यील्ड प्रोड्यूस किया जाता है, मतलब ज़्यादा उपज प्राप्त की जाती है। इसके लिए किसी फॉरेन जीन्स को डिफरेंट स्पीसीज़ में मिलाकर एक नया स्पीसीज बना लिया जाता है। इस बात को एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लेते हैं इंडिया में टमाटर का एक ऐसा स्पीसीज है जिसमें कि टमाटर तो बहुत अच्छा होता है, गोल गोल लाल लाल सुंदर सुंदर टमाटर होता है, लेकिन इसका पौधा वीक होता है, पौधा सस्टेन नहीं कर पाता है इन्वायरमेंट में। वहीं किसी दूसरे देश में एक ऐसा टमाटर का पौधा पाया जाता है जिसका प्लांट बहुत मजबूत होता है, लेकिन टमाटर जो उससे मिलता है ना वो बहुत छोटा छोटा और लाल लाल भी ठीक से नहीं होता है। अब अगर इनके दोनों के गुड क्वालिटीज़ को मिलाकर एक नया स्पीसीज़ बना दिया जाए तो हमें उससे अच्छा उपज मिलेगा, अच्छा प्रोडक्शन मिलेगा। वही किया जाता है बायोटेक्नोलॉजी के थ्रू। इसके जीन्स में गुड क्वालिटी वाले जीन्स लिए जाते हैं और इसके जीन्स में से भी गुड क्वालिटी वाले जीन्स लिए जाते हैं और उन दोनों जीन्स को कंबाइन करके एक नया डीएनए बनाया जाता है और उस डीएनए की मदद से एक नए प्लांट का जन्म हो जाता है, एक नए स्पीसीज़ का जन्म हो जाता है जिसका पौधा स्ट्रांग भी होता है और उसके फ्रूट्स भी अच्छे होते हैं। इस तरह से जो हमें क्रॉप मिलता है उसमें न्यूट्रिशनल वैल्यू भी ज़्यादा होता है, उसका फ्लेवर, उसका टेस्ट भी अच्छा होता है और उसका कलर भी अच्छा होता है। लेकिन अभी तक genetically modified crops large scale पर नहीं लगाए जाते हैं, बहुत कम जगहों पर ऐसे क्रॉप्स लगाए जाते हैं। वैज्ञानिकों का मानना है कि अगर किसान जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स लगाते हैं तो ये हमारे एनवायरनमेंट के लिए अच्छा है, क्योंकि ऐसे क्रॉप्स को पेस्टिसाइड्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है, उसमें कीड़े बहुत कम लगते हैं। लेकिन जो बायोटेक्नोलॉजी के क्रिटिक्स है, जो इसका विरोध करते हैं, जिनको बायोटेक्नोलॉजी गलत लगता है, उनका मानना है कि इसका हमारे इन्वायरमेंट पर बुरा प्रभाव पड़ सकता है, इसीलिए वो नहीं चाहते हैं कि किसान जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स का इस्तेमाल करें। डेवलपिंग कंट्रीज़ यानी कि ऐसे देश जो कि अभी डेवलप कर रहे हैं, ऐसे देशों में मैनुअल लेबर का इस्तेमाल ज़्यादातर किया जाता है एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ के लिए, मतलब खेतों में काम करने के लिए लोग अधिक से अधिक संख्या में जाते हैं। लेकिन जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, जो कि डेवलप हो चुके हैं, जैसे कि यूएसए, कनाडा, इन सब कंट्रीज़ में Agriculture मैकेनाइज्ड हो चुका है, मतलब मशीन्स का ही इस्तेमाल अधिक से अधिक किया जाता है, लोग बहुत कम जाते हैं खेतों में। डेवलपिंग कंट्रीज़ का अधिकतर पॉपुलेशन या तो Agriculture में इंगेज रहता है, या तो खुद खेती करता है, या तो Agriculture से रिलेटेड दूसरे कामों में इंगेज रहता है। लेकिन डेवलप्ड कंट्रीज़ जैसे कि कनाडा, यूएसए, इन सब कंट्रीज़ में पॉपुलेशन का एक बहुत छोटा हिस्सा ही Agriculture में इन्वॉल्व रहता है, क्योंकि अधिक से अधिक काम मशीन से ही हो जाता है और मशीन चलाने के लिए ज़्यादा लोग चाहिए नहीं, एक दो लोग ही काम करते हैं और पूरा बहुत बड़े खेत में खेती हो जाती है। अब इस वाले टेबल में देखिए डिफरेंस बताया गया है। यूएसए के खेत में और इंडिया के खेत में क्या-क्या डिफरेंस है, डिफरेंट क्राइटेरिया के बेसिस पर यहाँ पर डिफरेंशिएट किया गया है। पहला है साइज ऑफ फार्म, मतलब खेतों का आकार। यूएसए में बड़े-बड़े खेत होते हैं लेकिन per hectare yield comparatively low होता है। वहीं इंडिया में छोटे-छोटे खेत होते हैं लेकिन पर हेक्टेयर यील्ड हाई होता है। हम आपको बताए थे कि यूएसए में कमर्शियल Agriculture होता है, बहुत बड़े-बड़े खेतों में एक ही साथ एक ही फसल लगा दिया जाता है। इसी वजह से वहाँ पर पर हेक्टेयर यील्ड जो है, पर हेक्टेयर फसल का जो उत्पादन है वो कम हो जाता है। लेकिन अगर हम इंडिया की बात करें तो यहाँ पर छोटे-छोटे खेत हैं, लेकिन अगर हम पर हेक्टेयर यील्ड की बात करें, पर हेक्टेयर में कितना क्विंटल फसल हुआ, तो इंडिया में ज़्यादा होता है पर हेक्टेयर। कैपिटल के बेसिस पर यूएसए में हाई कैपिटल इन्वेस्टमेंट लगता है, वहाँ पर ज़्यादा पैसा खर्च होता है खेती करने में, लेकिन इंडिया में कंपैरेटिवली लो कैपिटल इन्वेस्टमेंट लगता है। यहाँ के लोग बैंक से और मनी लेंडर से लोन भी लेते हैं खेती करने के लिए, और जब फसल होती है तो उस फसल को बेचकर उनका पैसा वापस दे देते हैं। मार्केट के बेसिस पर भी डिफरेंस है। यूएसए में जितना प्रोड्यूस होता है वो नेशनल और इंटरनेशनल मार्केट में सप्लाई कर दिया जाता है, क्योंकि उनके पास स्टोरेज फैसिलिटीज़ अच्छा है। लेकिन इंडिया में अधिक से अधिक प्रोड्यूस लोकल मार्केट में ही खर्च हो जाता है, आसपास के मार्केट में ही बिककर ख़त्म हो जाता है, क्योंकि इंडिया में स्टोरेज फैसिलिटीज़ अच्छे नहीं हैं। लेबर की बात करें तो यूएसए में स्किल्ड लेबर मिलते हैं, वहाँ पर जो काम करने वाले होते हैं लेबर, जो काम करने वाले मजदूर होते हैं, उनके पास स्किल होता है, लेकिन इंडिया में अनस्किल्ड लेबर ज़्यादा संख्या में मिलते हैं। मैकेनाइजेशन यूएसए में लार्ज स्केल पर होता है, वहाँ पर एक्सटेंसिवली ट्रैक्टर्स का, कंबाइंड हार्वेस्टर्स का और थ्रेशर्स का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन इंडिया में अधिकतर ट्रेडिशनल मेथड्स का इस्तेमाल किया जाता है, मशीन्स बहुत कम ही इस्तेमाल किए जाते हैं और आज भी बहुत सारे ऐसे जगह हैं जहाँ पर बैलों से ही हल जोता जाता है। टेक्नोलॉजी में भी डिफरेंस है। यूएसए में जो फार्म्स होते हैं वहाँ पर एडवांस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इंडिया के फार्म्स में बहुत कम ही ऐसा होता है कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता हो। तो फाइनली हमने इस चैप्टर के सबसे अंतिम टॉपिक को भी पढ़ लिया। इस तरह से ये पूरा चैप्टर कंप्लीट होता है। जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अनअकैडमी पे मुझे फॉलो जरूर कर लीजिएगा ताकि जितने भी लाइव क्लास होते हैं उसका भी नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। लेफ्ट साइड में क्लिक करके आप SST का PLAYLIST ओपन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको एक लाइन से हर चैप्टर का वीडियो मिल जाएगा और राइट साइड में क्लिक करके आप अगला वीडियो देख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।